नमस्कार दोस्तों, Power of Knowledge में आपका स्वागत है और आज का जो हमारा कॉंसेप्ट है, CSS का वो है CSS Multiple Columns हम क्या करेंगे, एक div को Multiple Columns में डिवाइड करेंगे Multiple Columns का benefit हमें वहाँ पर होता है, जहांपर हम अपने column को Multiple layouts के अंदर represent करना चाते हैं जैसा कि आपने देखा होगा, अगर आप Newspaper की बात करते हो, तो Newspaper में जो आपके पास working है, वो separate columns के अंदर divide हो जाती है तो कुछ उसी तरह की working को हम perform करेंगे, CSS के through CSS Multi Columns ले आओ, allow easy definition to multiple column of text, just like in Newspaper ये text को multiple column में divide कर देता है CSS Create Multiple Columns, अगर हम CSS के अंदर Multiple Columns को create करना चाते हैं, तो हम use करते हैं Column Count Property का Column Count Property specify करती है कि कि कितने column आपको एक specific element के चाहिए, यानि कि div को आप कितने parts में divide करना चाते हो The example will divide the text in a div element into three columns, कि यहाँ पर हम div element को तीन columns के अंदर divide कर रहे हैं तो हम देख लेते हैं कि किस तना से miss working को perform करेंगे, मैं अपने notepad editor में जाता हूँ और यहाँ start करता हूँ HTML tag HTML को close किया, portion के अंदर head tag लिया, head tag को close किया, style tag लिया, style tag को close किया, body tag लिया, और body tag को close किया, अब suppose कीजिये, मेरे पास यहाँ पर एक div है, जिसको मैंने class लिया है, CL के नाम की, इस div के अंदर मैं किसी भी working को perform करवा देता हूँ, सपोज कि यह मैंने क्या किया, यह working उठाई, और अपने div के अंदर रख दी, इसी तरह से मैंने यहाँ पर CL क्लास ली, और CL क्लास को मैंने width दे दी, 600 pixels, border दे दिया, 2 pixel, solid और blue, मैं save करता हूँ, अपने browser में जाता हूँ, refresh करता हूँ, तो यह working उसने मुझे यहाँ पर represent करके show करती देखिए, कि मेरी working इतने area के अंदर represent हो रही है, कि मैंने column count property का use किया, editor में गया और यहाँ पर use किया, मैंने column dot count equal to 3, save, तो मैंने यहाँ पर किया column count 3, save करता हूँ, browser में जाता हूँ, refresh करता हूँ, तो यह देखिए, इसने मेरे div को 3 parts के अंदर divide कर दिया, तो मेरी working के हाँ, easily मुझे columns के अंदर represent होना start हो गई है, मैं कहता है, मैं कहता है 3 नहीं, मुझे 2 ही column चाहिए, कोई बात नहीं, आप यहाँ पर 2 कर दीजिए, मैं 2 करता हूँ, save करता हूँ, browser में जाता हूँ, refresh करता हूँ, यह 2 columns में divide हो गई, मुझे 2 नहीं, मुझे 6 चाहिए, अब just यह numbers का खेल है, जो भी number आप यहाँ provide करोगे, वो उस working को वैसा ही use कर लेगा, तो next हमारे पास यहाँ पर है gap between column, gap between column, एक column के बीच कितना gap हो, तो आप अपने हिसाफ से जितना मेंट यूज कर सकते हो, आपको use करना है column gap property, हम यूज करते हैं कि किस तरह सम इसको follow कर पा रही है, मैं, column, gap property का use करता हूँ, और मैंने यहाँ कर दिया 10 pixels, save, browser में गया, refresh किया, मेरा gap, show कर दिया, तो यहाँ थोड़ा सा increase होता हूँ, 30 pixels, यह देखिए, अब आप उसने gap property यहाँ represent करना, start कर दिया है, कि कितने gap आप इसको use करके देख पा रही हो, तो next property हमाने पास यहाँ पर आती है column rules, अगर हम column rules की बात करते हैं तो यहाँ पर apply करते हैं उसको specific styles, columns के अंदर, जैसे मैं कहता हूँ कि मुझे यहाँ पर solid border चाहिए columns के बीच में, rule style equal to, मैं करते हम dotted, save refresh, तो यह देखिए उसने आपको dots represent कर दी है working के अंदर, वहाँ पर मैंने विर्थ को ही column यूज किया हुआ है, और एक मैंने color का column यूज किया हुआ है, तो मैं एक बार slide को देख लेते हैं, तो same rule width, मैं कहता हूँ जी मुझे rule width चाहिए 5 pixel, save refresh, तो इसने 5 pixel में represent कर दी, आप थोड़ा और कम करना चाहते हो, आप इसको एक pixel करना चाहते हो, आप एक कर दो, वैसी working आपको represent करते हैं, जैसे आप यूज करना चाहते हो, या आपके उपर divend करता है, इसी तरह से मैं इसको color कोई देना चाहता हूँ, तो मैं color भी यहां use कर सकता हूँ, तो मुझे just column rule, और color property का use करना है, color, मैं इसको भी color blue ही ले लेता हूँ, क्योंकि मेरा outer border blue color का है, और width मैं इसकी थोड़े से यहां पर करते रहा हूँ, 5 pixel, और style मैं ले लेता हूँ solid, ताकि मुझे थोड़ा सा देखने है, मुझे अच्छा लगी है, save, border मैं 2 pixel ही use कर लें, तो मैं आउटर 2 pixel ही use किया है, save, refresh, तो देखिए इसने आपकी working को divide करके, represent कर दिया कि किस तरह से आप column में use कर सकते हो, लेकिन अब हम इस property को बार-बार use कर रहे हैं, यह यह इस तरह से चले है, ऐसा है, क्यों ना कुछ हमारे पास ऐसे rule हो, यह working को एक use के इंदर दिखा, तो मैं आपर करते है, column, rule solid two pixel red, मैंने चानबुच के color को change किया है, और मैं इतनी property use कर रहा हूँ, चलो मैं उसी के साथ कर लेता हूँ, मेरी overlap कर जाएगी और लास्ट के property working करें, मैंने five pixel कर दिया है, save, तो यह देखिए इसने working को उसी को perform किया, जो इसको last में मिली है, और आप single एक line से भी उस working को easily यहां पर perform करवाए हो, तो friends मारी आज की class में इतना ही था, thank you, thank you very much.